हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ पर बहुत से स्टूडेंट्स को एक कंफ्यूजन होता है कि एक cell, एक chromosome और DNA, इनमें बेसिकली डिफरेंस क्या है। ये वीडियो सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए है ताकि अपने इन मिसकंसेप्शंस को दूर करें और इन तीनों में बेसिक डिफरेंस क्या है वो समझें। सबसे पहले देखिए, एक cell होती है और cell के अंदर आपको पता है न्यूक्लियस होता है। ये बात तो सभी स्टूडेंट्स को पता होती है, लेकिन अगर इसके थोड़ा डेप्थ में जाएं तो न्यूक्लियस के अंदर बेसिकली हमारा होता है genetic material, और हमारा genetic material अगर ह्यूमंस की बात करी जाए तो वो है DNA, deoxyribonucleic acid. Clear? DNA basically क्या है, मान लीजिए एक लंबी रस्सी है, क्लियर, एक लॉन्ग रोप है, बिल्कुल लंबी रस्सी, और उस लंबी रस्सी को अगर मैं DNA मानूं तो उसका छोटा सा सेगमेंट, उसका एक छोटा सा सेगमेंट क्या हो जाता है, फंक्शनल सेगमेंट gene हो जाता है। उसका एक छोटा फंक्शनल सेगमेंट gene हो जाता है, ठीक है। तो DNA is a genetic material और उसका एक फंक्शनल सेगमेंट जो प्रोटीन बनाने में हमें हेल्प कर रहा है वो है gene. लेकिन जब ये DNA की क्या होती है, बाइंडिंग होती है, या इसका हम कहें कि हम इसको कॉम्पैक्ट फॉर्म में एक न्यूक्लियस में फिट करना चाहते हैं, तो वहां पर ये DNA प्रोटीन्स के साथ क्या कर जाता है, बाइंडिंग करता है, पैकेजिंग होती है इसकी, और उसे हम बोलते हैं chromatin. Chromatin, ये, ये वर्ड आपने जरूर अपनी लोअर क्लासेस में, नाइन्थ में, टेंथ में जरूर सुना होगा। और जो स्टूडेंट्स अभी एट्थ में है या सेवन्थ में है जो नहीं जानते इन शब्दों को, तो प्लीज समझें। Chromatin एक, अ, जो स्ट्रक्चर है वो बेसिकली DNA और कुछ प्रोटीन से मिलकर के बना है। लेकिन अब आ जाते हैं पॉइंट chromosome पर। ये chromosome क्या होता है? देखो, जब ये chromatin मटेरियल, जो कि हम बेसिकली बुक्स में थ्रेड लाइक मटेरियल पढ़ते हैं, जब ये chromatin मटेरियल और भी ज्यादा कंडेंस हो जाता है, क्या हो जाता है, और भी ज्यादा कंडेंस, तब ये शेप लेता है chromosome की। लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि ये chromatin मटेरियल डेंस हो रहा है? ये पता चलता है जब भी कोई cell डिवीजन के फेज में होती है। जब भी कोई cell डिवीजन के फेज में होती है तब ये chromatin material extremely condense form में होता है, और तब हम उस पॉइंट ऑफ टाइम पे माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं कि chromosome हमें दिख रहे हैं। तो 23 पेयर ऑफ chromosomes हमें कब दिखेंगे या वो कब एग्जिस्ट करेंगे? जब एक cell डिवीजन फेज में होगी और chromatin मटेरियल एक्सट्रीमली क्या हो चुका होगा, कंडेंस। वरना आपको एक नॉर्मल cell के अंदर जो डिवीजन फेज में नहीं है chromatin दिखेगा, लेकिन chromosome तब नहीं दिखेंगे। ये समझ में आया? और उसमें भी जो फेज होता है जहां पर हम अच्छे से chromosome को अच्छे से विजुअलाइज कर सकते हैं वो होता है मेटाफेज। मेटाफेज।
ठीक है students, so this is overall, uh, जो chromosome, DNA या cell के बारे में, जो gene के बारे में आपके मिसकंसेप्शंस थे वो मैंने क्लियर करे हैं। Chromosome का जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके का एक्स शेप्ड स्ट्रक्चर होता है, और अगर हम देखें DNA का स्ट्रक्चर तो वो कुछ इस तरीके का डबल स्ट्रैंडेड DNA स्ट्रक्चर होता है। ये स्ट्रक्चर फिर कभी हम डिस्कस करेंगे, ये वॉटसन एंड क्रिक मॉडल है बेसिकली, क्लास 10th में भी और 12th में भी ये पढ़ाया जाता है। वॉटसन एंड क्रिक दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस मॉडल को, इस स्ट्रक्चर को दिया था। चलिए friends, thank you so much. I hope आपको इस वीडियो से कुछ अच्छी बातें सीखने को मिली। Thank you so much.